तो दोस्तों YT Studio kaise use kare उसका पार्ट नंबर टू वीडियो है। पार्ट नंबर वन के अंदर मैंने आपको YT Studio के Dashboard के बारे में बारीकी से समझाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो पहले वो वीडियो देख लीजिएगा। वीडियो का लिंक वीडियो के description में, ऊपर आई बटन में और इसी वीडियो के लास्ट में एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा। और आज के इस पार्ट नंबर टू वीडियो के अंदर अपन YT Studio के कंटेंट सेक्शन के बारे में बात करेंगे। कंटेंट सेक्शन का मतलब यह कि जब आप अपने वीडियो को अपलोड कर देते हो और अपलोड करने के बाद यदि आप अपनी वीडियो में किसी प्रकार का कोई चेंजमेंट अगर करना चाहते हो, जैसे उसके टाइटल में है, description में है, या फिर जो वीडियो को डिलीट करना चाहते हो, या फिर वीडियो में बहुत सारी वीडियो ज़्यादा हो जाती हैं, समझ नहीं आता है कि कौन सी वीडियो कहां पर पड़ी है, फिल्टर वगैरह वगैरह, या फिर अपने वीडियो को प्राइवेट रखना है या पब्लिक करना है, बहुत सारी ऐसी सेटिंग है जो कंटेंट सेक्शन के अंदर आती है। डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताऊंगा, मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं technical nunia ji. तो दोस्तों YT Studio के कंटेंट सेक्शन को जानने के लिए तो मैं आपको अपने पीसी की स्क्रीन पर लेकर चलता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने चैनल के YT Studio में आ जाना है और YT Studio में आने के बाद यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में आपको काफी सारे ऑप्शन या सेटिंग आपको नजर आते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग आपको मिलेगी कंटेंट की, आपको इसी कंटेंट वाली सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो आपने अब तक अपने चैनल पे जितने भी वीडियो अपलोड कर रखे हैं वो सारे वीडियो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। हालांकि फिलहाल एक पेज के अंदर यहाँ पे मैक्सिमम 30 वीडियो आपको यहाँ पे दिखाई देती हैं। अगर आप ज्यादा वीडियो देखना चाहते हैं, एरो पे क्लिक करना है, नंबर आपको सिलेक्ट कर लेना है, तो ज्यादा वीडियो आपको दिखाई देंगे। अगर मान लीजिए आपके चैनल पर 1000, 1500 या इससे ज्यादा वीडियो हैं तो देखिए यहाँ पे आगे आपको यहाँ पे खिसकाना है और यहाँ पे देखिए एरो आपको मिल जाएगा, तो एक एक करके आप अपनी सभी वीडियो है वो देख सकते हैं। चलिए अब मैं आपको यहाँ पे कंटेंट सेक्शन के बारे में बारीकी से समझाता हूँ, क्योंकि दोस्तों अब तक आपने YT Studio के बारे में बारीकी से नहीं समझा। नॉर्मल बातें आप जानते हैं, बारीकी से आप इसके बारे में नहीं जानते हैं, तो एक एक चीज मैं आपको बारीकी से समझाऊंगा, इसलिए वीडियो को आप स्किप है वो मत कीजिएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे जो भी आपने वीडियो अपलोड कर रखे हैं कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं। अब मान लीजिए ये वीडियो, अब इस वीडियो के अंदर आपको कुछ चेंजमेंट करना तो आप आसानी से चेंजमेंट वो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए वीडियो का टाइटल और description आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। जब आप इस वीडियो के ऊपर अपना माउस ले जाओगे तो यहाँ पे देखिए पेंसिल का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से अपनी वीडियो की डिटेल दे सकते हो, यहाँ से अपने वीडियो का एनालिटिक्स वो चेक कर सकते हो, कितने व्यू आए हैं, किस तरह से आए हैं, कितना वॉच टाइम आया है। यहाँ से अपनी वीडियो का जो कमेंट सेक्शन है वो देख सकते हो, यहाँ से अपनी वीडियो का monetiztion है वो देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों इसी के आगे देखिए यहाँ पे थ्री डॉट आ रखा है और जब आप इस थ्री डॉट पे क्लिक करते हो तो क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको पांच छह ऑप्शन और नजर आएंगे। यहाँ पे पहला ऑप्शन आ रहा है एडिट टाइटल एंड description, यानी यहाँ से आप अपने वीडियो का टाइटल और description वो चेंज कर सकते हो। अगर आप अपनी वीडियो को यूट्यूब पे देखना चाहते हो तो यहाँ से देख सकते हो। इसके अलावा यदि अपनी वीडियो को शेयर करना चाहते हो, उसका लिंक शेयर करना चाहते हो तो वीडियो का डायरेक्ट यहाँ से लिंक है वो शेयर कर सकते हो। इसके अलावा गूगल एड्स के द्वारा अपनी वीडियो को प्रमोट करना चाहते हो तो डायरेक्ट यहाँ से प्रमोट भी कर सकते हो, वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो या फिर वीडियो को डिलीट भी आप यहाँ से वो कर सकते हो।
इसके अलावा दोस्तों हर एक वीडियो के आगे देखिए यहाँ पे आपको सेक्शन है वो मिल जाते हैं। यहाँ पे पहला जो सेक्शन आ रहा है वो आ रहा है विजिबिलिटी का, यानी यहाँ से आपको ये पता लग जाता है कि आपकी वीडियो पब्लिक है या फिर अनपब्लिक है, अनलिस्टेड है क्या, उसका स्टेटस आपको नजर आ जाता है। इसके अलावा आगे यहाँ पे देखिए monetiztion का सेक्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको पता लग जाता है कि आपकी वीडियो का monetiztion ऑन है या फिर ऑफ है। यहाँ पे देखिए फिलहाल ग्रीन डॉलर आ रखा है और ऑन हो रखा है, इसका मतलब है यहाँ पे monetiztion ऑन है। और ये फीचर है सभी चैनल को दिखाई नहीं देता है, ये उन्हीं को दिखाई देगा जिनका चैनल मोनेटाइज हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे उसकी पब्लिश डेट है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके अलावा आगे यहाँ पे उसके व्यू है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, उसके कमेंट कितने हैं वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे सबसे ऊपर आपको तीन चार ऑप्शन नजर आते हैं, वीडियो का आ रहा है, लाइव का आ रहा है, पोस्ट का आ रहा है, स्टोरी का आ रहा है। अगर आप अपने चैनल पे लाइव करते हो तो वो वीडियो आप देख सकते हो, अगर कोई पोस्ट डाल रहे हो तो पोस्ट भी आप यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक करके देख सकते हो, जो भी पोस्ट आपने डाल रखी है आप इस तरह से वो देख सकते हो। स्टोरी भी आप यहाँ पे देख सकते हो। अपने VIDEO SECTION के बारे में बात करते हैं क्योंकि ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बताऊंगा। मान लीजिए आप अपने वीडियो को डिलीट करना चाहते हो तो देखिए यहाँ पे हर एक वीडियो के आगे आपको चेक बॉक्स है वो नजर आता है। अब जब आप इस पे क्लिक करते हो तो क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन आपको नजर आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आ रहा है एडिट का, जब आप इस पे क्लिक करते हो तो देखिए यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन और भी आपको नजर आ जाते हैं। अब देखिए अगर आप वीडियो का टाइटल चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से डायरेक्ट टाइटल है वो भी चेंज कर सकते हो, description है, tag है, विजिबिलिटी है, monetization है, सब आप यहाँ पे देखिए चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे इसकी tag पे जैसे क्लिक करता हूँ और जैसे मैं इस पे क्लिक करूंगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए पर्टिकुलर इस वीडियो की tag है, अगर आप चेंज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। या फिर दोस्तों आप बल्क के अंदर है अपनी वीडियो का वो भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। मैं इसको एक बार यहाँ पे कैंसिल वो कर देता हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ पे कैंसिल कर दिया। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देखिए एक सेक्शन आपको यहाँ पे नजर आ रहा है फिल्टर का, जूम करके मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। अब फिल्टर का मतलब ये है कि दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि देखिए हमारे चैनल पर काफी सारी वीडियो होती हैं और उन वीडियो पे काफी सारे व्यू भी आते हैं, कमेंट भी आते हैं। अगर डायरेक्टली उस वीडियो का अपन देखना चाहते हैं, क्योंकि इस पेज के अंदर आपको तीस वीडियो है वो दिखाई देती है, तो अगर दो तीन हजार वीडियो तो काफी टाइम लग जाता है, तो यहाँ से हम उसका जो फिल्टर है वो मार सकते हैं और फिल्टर के हिसाब से वीडियो को सर्च कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर अपन व्यू पे क्लिक करते हैं, अब इसका मतलब ये है कि मान लीजिए आप अपनी वीडियो के अंदर ये देखना चाहते हो जितने भी चैनल पे आपने अपलोड कर रखी है कि कौन सी ऐसी वीडियो है जिसपे दस हजार से अधिक व्यू आए, तो मैं यहाँ पे व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे कोई वैल्यू आपको डालनी है, जैसे मैंने यहाँ पे पांच हजार है वो डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं जैसे अप्लाई करता हूँ, अप्लाई करने के बाद अपने चैनल के ऊपर जिस वीडियो के ऊपर पांच हजार से ज्यादा व्यू आ रखे हैं वो सारी वीडियो आपको यहाँ पे नजर आएंगे। अगर इस तरफ अपने व्यू वाले सेक्शन में जाएं तो आप देख सकते हैं ये वो वीडियो है जिन पे पांच हजार से ज्यादा व्यू आए, सारी वीडियो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे नजर आएंगे। नेक्स्ट भी आप यहाँ से है वो कर सकते हो।
एक फिल्टर तो ये होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे दूसरा फिल्टर अगर मैं आपको यहाँ पे लगा के दिखाऊं, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद मान लीजिए आपकी वीडियो पे कोई कॉपीराइट क्लेम आ रखा है तो इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे वो वीडियो दिखाई देगा जिस पे आपके चैनल पे कॉपीराइट क्लेम आ रखा है। अगर नहीं आ रखा है तो देखिए मेरी तरह यहाँ पे नो मैच वीडियो आपको दिखा देगा। तो यहाँ पर अपने चैनल पर फिलहाल कोई भी कॉपीराइट क्लेम है वो नहीं आ रखा है। इसके अलावा दोस्तों एक दूसरा फिल्टर और मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। यहाँ पर अपन विजिबिलिटी पे क्लिक करते हैं। अब विजिबिलिटी का मतलब ये है कि आप यहाँ से ये पता लगा सकते हो कि आपके चैनल पर कौन सी ऐसी वीडियो जो आपने प्राइवेट कर रखी है या फिर अनलिस्टेड है वो कर रखी है। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको एक बार यहाँ पे अनलिस्टेड है वो सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। इस फिल्टर को मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ। अब जैसे मैं इस पे अप्लाई करूंगा तो ये देखिए जो भी अपने चैनल पर मैंने वीडियो अनलिस्टेड कर रखी है वो सारी वीडियो आपको कुछ इस तरह से वो दिखाई देंगे। अगर आप इसे पब्लिक करना चाहते हो तो देखिए डायरेक्टली आप यहाँ से इसे पब्लिक है वो भी कर सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्तों इस फिल्टर की वजह से हम अपने चैनल की सारी वीडियो का आसानी से वो पता लगा सकते हैं, इससे हमारे टाइम की बचत है वो होती है। चलिए इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक खास जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए यहाँ पर कंटेंट वाले सेक्शन के अंदर एक आपको चेक बॉक्स मिल जाता है। अब जब आप इस चेक बॉक्स पे क्लिक करोगे तो आपकी जितनी भी वीडियो है वो सिलेक्ट हो जाएंगी। अब देखिए इसका मतलब ये है कि मान लीजिए आप अपनी वीडियो में एक साथ बल्क में कुछ चेंजमेंट करना चाहते हो या फिर कुछ उसमें एडिट करना चाहते हो तो एक साथ कर सकते हो, बारी बारी एक एक वीडियो में आपको चेंज करने की आवश्यकता नहीं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप सभी अपनी वीडियो को एक Playlist के अंदर डालना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए Playlist का ऑप्शन आपको यहाँ पे नजर आता है। जब आप इस पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखिए कौन सी Playlist के अंदर आप इसे ऐड करना चाहते हो पर्टिकुलर उस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, तो वो सारी वीडियो एक Playlist के अंदर है वो ऐड हो जाएंगे। अब जिस वीडियो को आप ऐड करना चाहते हो तो ऐड कर सकते हो। इसके अलावा देखिए यहाँ पर भी आपको काफी सारे ऑप्शन वो नजर आ जाते हैं जहां पे आप बल्क में एक साथ वो कर सकते हैं। अगर आप अपने चैनल की सारी वीडियो को एक साथ डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो, लेकिन इस ऑप्शन को आपको कभी काम में नहीं लेना क्योंकि यार इसके पीछे हमारी काफी मेहनत है वो लगी हुई। इसको एक बार मैं अनसेलेक्ट है वो करता हूँ। अब बात आती है अपनी वीडियो की। अब देखिए अगर आप अपने वीडियो में किसी प्रकार का कोई चेंजमेंट करना चाहते हो तो पर्टिकुलर इस वीडियो के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, या जिस भी वीडियो में आप अपडेट करना चाहते हो उस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए आपकी वीडियो की पूरी डिटेल है आपको कुछ इस तरह से वो नजर आएगी। अब इसमें जो भी आप चेंज करना चाहते हो, जैसे अगर आप टाइटल में चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो, वीडियो के description में चेंज करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। इसके अलावा यदि इसका थंबनेल अगर आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से भी इसका जो थंबनेल है वो चेंज कर सकते हो, Playlist में भी ऐड कर सकते हो, या फिर यहाँ से देखिए अगर उसकी tag वगैरह वगैरह में अगर आप चेंज करना चाहते हो या फिर tag ऐड करना चाहते हो तो देखिए यहाँ पे tag है वो भी आप ऐड कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए आप लेफ्ट साइड के अंदर आपको और सेटिंग है वो नजर आ जाते हैं। फिलहाल हमने यहाँ पे देखिए डिटेल सेक्शन वो ओपन कर रखा है।
अगर एनालिटिक्स वाला सेक्शन अपन ओपन करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो अपनी वीडियो का एनालिटिक्स, यानी कितने व्यू आए हैं, कहाँ से आए हैं, लोग कहाँ से अपनी वीडियो को सर्च कर रहे हैं, वो सारी चीज आपको यहाँ पे वो नजर आ जाएगी। इसके अलावा यदि आप इस वीडियो के कमेंट पढ़ना चाहते हो तो डायरेक्टली इस कमेंट वाले सेक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है, तो आपकी वीडियो पे जितने भी कमेंट आए हैं कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे नजर वो आ जाएंगे। अगर आप अपने वीडियो को एडिट करना चाहते हो बगैर डिलीट किए हुए, देखिए कई बार ऐसा हो जाता है कि जब भी अपन वीडियो अपलोड कर देते हैं, अपलोड करने के बाद हमें पता चलता है कि यार हमारी वीडियो का कोई पार्ट है वो गलत हो गया है जिसे हम हटाना चाहते हैं, तो ये काम भी आप आसानी से वो कर सकते हो। देखिए यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन आपको नजर आ जाते हैं, जैसे वीडियो को ट्रिम कर सकते हैं, वीडियो को ब्लर कर सकते हैं, ऑडियो चेंज कर सकते हैं, एंड स्क्रीन है वो लगा सकते हैं। इसके बारे में मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है जिसका लिंक आपको वीडियो के description में आपको मैं दे दूंगा, चाहो तो आप वो भी वीडियो है वो देख सकते हो। तो देखिए यहाँ से इसको अपन एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए monetiztion इसका ऑन ऑफ है, वो भी अपन यहाँ पे देख लेते हैं कि किस तरह से आप अपने वीडियो का monetiztion ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो ये देखिए सेटिंग आपको नजर है वो आ जाती है। तो कुछ इस तरह से आप अपनी वीडियो का टाइटल है, description है, वो आप वीडियो कंटेंट के अंदर है वो कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे देखिए डिटेल वाली सेटिंग के अंदर देखिए फिलहाल हमने यहाँ पे देखिए डिटेल वाली सेटिंग है वो ओपन कर रखी है। यहाँ पर देखिए राइट साइड के अंदर अगर आप अपनी वीडियो का जो एंड स्क्रीन चेंज करना चाहते हो, डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करके आप अपने वीडियो में एंड स्क्रीन है वो भी आप यहाँ पे चेंज है वो कर सकते हो। इसको मैं क्लोज करता हूँ। अगर आप आई बटन है या फिर I card अगर आप लगाना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपने वीडियो का आसानी से I card है वो भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे डिस्कार्ड कर रहा हूँ। अब देखिए दोस्तों, जो भी आप मान लीजिए यहाँ पे I card लगा रहे हो या फिर एंड स्क्रीन लगा रहे हो, आपने कुछ चेंजमेंट किया है तो लास्ट के अंदर वीडियो को सेव जरूर करना। देखिए यहाँ पे सेव का ऑप्शन आपको नजर आ जाता है, इसको सेव जरूर करना। जब तक आप सेव नहीं करोगे तो जो सेटिंग है वो अप्लाई है वो नहीं होंगे, इस बात को भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे डिटेल वाली सेटिंग के अंदर और भी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। देखिए मैं आपको थोड़ा सा नीचे लेकर चलता हूँ। यहाँ पे एक चीज आपको नजर आती है, अगर आपकी वीडियो मेड फॉर किड्स है तो यहाँ से आप येस और नो कर सकते हो। इसके अलावा आपकी वीडियो पेड प्रमोशन है तो यहाँ से आप इसे टिक वो लगा सकते हो। अगर आपकी वीडियो के अंदर चैप्टर हैं, मान लीजिए आपने अपनी वीडियो है पार्ट वाइज बना रखी है और आपने अपनी वीडियो की description के अंदर टाइम स्टैम्प नहीं डाल रखा है, तो जब आप इसे यहाँ पे देखिए अलाउ कर दोगे ना ऑटोमेटिक चैप्टर, तो देखिए जो यूट्यूब है आपकी वीडियो में ऑटोमेटिक चैप्टर वो लगा देगा और यहाँ से आप अपने वीडियो की जो tag है वो भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। ठीक है, इस तरह से तो देखिए काफी सारी जो सेटिंग है आपको पर्टिकुलर जब आप एक वीडियो की सेटिंग ओपन करते हो या उसकी डिटेल ओपन करते हो तो काफी सारी सेटिंग आपको यहाँ पे नजर आ जाती है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देखिए जो विजिबिलिटी है, जब आप इस पे यहाँ पे क्लिक करते हो तो क्लिक करने के बाद देखिए आप अपनी वीडियो को यहाँ से पब्लिक भी कर सकते हो, अनलिस्टेड भी कर सकते हो, मेंबर के लिए भी कर सकते हो या फिर उसे प्राइवेट है वो भी कर सकते हो। अपनी वीडियो का जो शेड्यूल है वो भी आप यहाँ से सेट है वो कर सकते हो। फिलहाल मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, केवल आपको बताने के लिए जानकारी मैं दे रहा हूँ, तो आप इसको फॉलो वो कीजिएगा। और डायरेक्टली यहाँ से आप अपनी वीडियो का जो monetiztion है उसे ऑन ऑफ है वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो डायरेक्टली आपको यहाँ से है उसे ऑफ है वो कर सकते हो। फिलहाल मैं इसे कैंसिल है वो कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये है YT Studio का कंटेंट सेक्शन। अगली वीडियो के अंदर अपन Playlist के बारे में बात करेंगे, वो वीडियो आप जरूर देखिएगा। जैसे ही वीडियो आ जाएगा वीडियो के description में उसका लिंक है, आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये है YT Studio का कंटेंट सेक्शन। इसका जो अगला पार्ट है आगे आने वाला है, वो वीडियो भी आप जरूर देखिए। अगर यहां तक आपको किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पर भी आप अपने सवाल है मुझसे पूछ सकते हैं। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना। और चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।